Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज हम देखेंगे PAL colour TV system के बारे में। India में एनालॉग कलर टीवी में सिग्नल का ट्रांसमिशन या reception PAL colour TV system के द्वारा होता है। यानी India में एनालॉग टीवी कलर की जो एनालॉग टीवी होती है, उसकी ब्रॉडकास्टिंग जो होती है पाल सिस्टम के द्वारा होती है, जबकि अदर कंट्री में भी इसका इस्तेमाल होता है। अदर कंट्री में NTSC colour system का भी इस्तेमाल होता है। तो आज हम देखेंगे इंडियन एनालॉग कलर टीवी के बारे में। इंडियन एनालॉग कलर टीवी में जो कलर सिस्टम इस्तेमाल होता है उसके बारे में। तो India में PAL colour TV system का इस्तेमाल होता है। पाल का फुल फॉर्म होता है phase alternation by line. PAL system में स्कैनिंग जो होती है वो 625 लाइंस पर प्रति फ्रेम की होती है। जैसा कि आप जानते हैं कि इंडियन इंडियन टीवी में जो स्कैनिंग्स होती हैं उसमें जो एक फ्रेम होता है उसमें 625 हॉरिजॉन्टली लाइंस होती हैं और India में प्रति सेकंड जो होता है 25 फ्रेम का स्कैनिंग होता है। या इंडियन जो colour TV system जो होता है या black and white TV system जो होता है वह प्रति सेकंड जो है 25 फ्रेम को ट्रांसमिट करता है। तो उसी प्रकार हमारा टीवी जो रिसीवर होता है वह भी जो है 25 फ्रेम प्रति सेकंड को रिसीव करता है और प्रत्येक फ्रेम में जो होती है 625 लाइन्स होती हैं। NTSC colour part PAL system में NTSC colour system में एक प्रॉब्लम फेज एरर्स का होता है। उस फेज एरर को दूर करने के लिए PAL colour TV system generate किया गया। तो PAL colour TV system में जो सिग्नल की जो फेज एरर्स होती है, फेज एरर्स का मतलब है कि अगर सिग्नल के फेज में अगर कोई भी एरर होगा, यानी अगर ट्रांसमिटेड सिग्नल और रिसीव की जाने वाली सिग्नल के फेज में अगर डिफरेंस हुआ तो इसमें जो भी कलर दिखाई देगा tv receiver पर वह कलर थोड़ा डिफरेंट होगा। तो यह ऐसी प्रॉब्लम जो है NTSC colour system में थी, तो उसको दूर करने के लिए PAL colour TV system जो है विकसित किया गया। तो PAL colour system जो होता है काफ़ी पॉपुलर होता है और इसमें जो है एरर्स जो जो कलर की जो एरर्स होती है उनको काफ़ी हद तक रिमूव किया गया है। जैसा कि हम जानते हैं कि कलर सिग्नल को ट्रांसमिट करने के लिए बेसिकली जो है दो प्रकार के colour difference signal का इस्तेमाल किया जाता है, R minus Y colour signal और B minus Y colour signal. और इन दोनों सिग्नलों को QAM modulation process को द्वारा मॉडुलेट करके ट्रांसमिट किया जाता है। अगर आपने हमारा प्रीवियस वीडियो देखा होगा QAM का या chroma signal का, तो उसमें हमने बताया था कि किस प्रकार जो है colour signal colour difference signal generate की जाती है। और उसमें हमने बताया था कि colour difference signal जो है दो प्रकार की होती है, बी माइनस वाई और आर माइनस वाई। और इन दोनों को QAM यानी क्वाड्रेचर एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन विधि के द्वारा मॉडुलेट करके उससे chroma signal जनरेट करके इन दोनों का जो मिडिल पार्ट होता है, रिजल्टेंट जो पार्ट होता है, वह chroma signal कहलाता है और इस chroma signal को जनरेट करके ट्रांसमिट किया जाता है।
तो PAL colour TV system में जो colour difference signal की जो बी माइनस वाई सिग्नल होती है, वह इसमें U signal के रूप में होती है और जो R minus Y colour difference signal होती है, वह V signal के रूप में होती है। तो इस प्रकार PAL सिस्टम के अगर chroma signals को देखें, जो इनका रिजल्टेंट होता है बी माइनस वाई आर और आर माइनस वाई यानी कि यू और भी का तो इनका जो रिजल्टेंट होता है यानी जो chroma signals होती है, वह अंडर रूट जो है U square plus V square होती है, जहाँ यू जो है B minus Y colour difference को रिप्रेजेंट करती है और भी जो है R minus Y colour difference को रिप्रेजेंट करती है। तो आइए देखते हैं PAL colour TV system में क्या चैनल की bandwidth होती है, U signal V signal क्या होती है और इनको ट्रांसमिट करने से पहले इन सिग्नलों में क्या मॉडिफिकेशन किया जाता है। तो जैसा कि हम जानते हैं कि PAL सिस्टम का मतलब है phase Aleternation by line. इसमें जो यू और भी जो colour difference signal जो ट्रांसमिट की जाती है, इस you भी colour difference signal में जो V signal होती है उसका प्रत्येक एक लाइन के बाद यानी कि एक अल्टरनेट लाइन के बाद जो है उसका फेज डिफरेंस करके ट्रांसमिट किया जाता है। तो आइए देखते हैं कि ये फेज अल्टरनेशन प्रोसेस क्या होती है PAL सिस्टम की। Phase alternation process, phase alternation process में U signal के फेज में कोई परिवर्तन नहीं किया जाता है, यानी कि U signal जो होती है प्रत्येक लाइन के बाद हर लाइन पर जो है सेम फेज में होती है। जैसे यहाँ पर you line जो है पॉजिटिव एक्सिस पर दिखाया जा रहा है, पॉजिटिव एक्स एक्सिस पर, और V signal को जो है पॉजिटिव वाई एक्सिस पर दिखाया जा रहा है। तो यदि पहली लाइन जो सिग्नल होगी, इस सिग्नल की फर्स्ट लाइन में U signal अगर एक्स एक्सिस पर है और V signal plus V axis पर है, V signal जो है प्लस वाई एक्सिस पर है, तो इस प्रकार जो दोनों सिग्नल होगी इनके बीच में तो ऑलवेज जो है 90 डिग्री का फेज डिफरेंस होता है, क्योंकि इन सिग्नल को जो है क्वाड्रेचर एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन प्रोसेस के थ्रू मॉडुलेट करके भेजा जाता है। तो इनके द्वारा इनमें जो है U signal और V signal में ऑलवेज जो है 90 डिग्री का फेज डिफरेंस होता है। तो यदि फर्स्ट लाइन में V signal जो है पॉजिटिव वाई एक्सिस पर है तो इसके नेक्स्ट लाइन में जो है V signal negative Y axis पर हो जाएगी, जबकि U signal में कोई परिवर्तन नहीं होगा। तो इसके हर लाइन में जो होती है V signal के फेज में परिवर्तन 90 डिग्री का फेज शिफ्टिंग होता है। तो U signal x axis पर ही रहेगी पॉजिटिव, जबकि V signal जो है इसका 90 डिग्री फेज शिफ्टिंग जो हो जाएगा तो यह निगेटिव वाई एक्सिस पर आएगी, यानी कि 180 डिग्री फेज शिफ्टिंग जब टोटल हो जाएगा तो ये जो होगी इसका अल्टर, इसका लाइन जब अल्टरनेट करेगा तो ये माइनस वाई एक्सिस पर आ जाएगी। तो V signal इस प्रकार, और इनके बीच का जो डिफरेंस होगा जो वो ऑलवेज 90 डिग्री होगा। तो यहाँ पर जो V signal है वो निगेटिव वाई एक्सिस पर आ गई नेक्स्ट लाइन में, जबकि फर्स्ट लाइन पर जो है ये पॉजिटिव वाई एक्सिस पर थी। उसी प्रकार अगर थर्ड लाइन को देखें तो थर्ड लाइन में जो है V signal फिर से अगेन जो है वो पॉजिटिव वाई एक्सिस पर हो जाएगी, और फोर्थ लाइन में अगर देखें तो फोर्थ लाइन में अगेन जो है भी, V signal जो होगी वह नेगेटिव वाई एक्सिस पर हो जाएगी। तो इस प्रकार जो है इसमें U signal और V signal में V signal जो होती है इसका फेज प्रत्येक एक लाइन के बाद जो है अल्टरनेट 180 डिग्री फेज शिफ्टेड किया जाता है, यानी कि उसका जो फेज होता है वह आउट ऑफ फेज में होता है, प्रत्येक लाइन के बाद आउट ऑफ फेज में हो जाता है। तो इसे फेज अल्टरनेशन प्रोसेस करते हैं। V signal को V signal का फ़ेज़ बदलने के लिए या V signal के लाइन को Y axis positive Y axis से नेगेटिव वाई एक्सिस और नेगेटिव से पॉजिटिव वाई एक्सिस यानी यानी कि इसमें 180 डिग्री का फेज डिफरेंस करने के लिए इस पॉल सिस्टम में जो है प्लस माइनस नब्बे डिग्री का फेज शिफ्टर नेटवर्क यूज़ किया जाता है। तो यह फेज शिफ्टर नेटवर्क जो होता है, इसमें V signal को जब भेजेंगे तो वह V signal तो वह V signal के फेज में प्लस कभी एक बार में प्लस नाइन्टी डिग्री का फेज डिफरेंस करेगा और दूसरे टाइम में जो है वह माइनस नाइन्टी डिग्री का फेज शिफ्टिंग करेगा। तो इस प्रकार जो इस सिग्नल से, इस फेज इस नेटवर्क से जब सिग्नल V signal जब बाहर निकलेगी तो हर सिग्नल में जो है एक बार एक सिग्नल जो है प्लस नाइन्टी डिग्री पर रहेगी यानी वाई एक्सिस पर, और एक बार सिग्नल जो है माइनस नाइन्टी डिग्री यानी कि नेगेटिव वाई एक्सिस पर रहेगी। तो इस प्रकार यह प्लस माइनस नब्बे डिग्री का फेज शिफ्टर जो है V signal के फेज में परिवर्तन करता है। तो इस सिस्टम में जो है plus minus ninety degree phase shifter का इस्तेमाल किया जाता है V signal के फेज को बदलने के लिए। और इस इस प्रकार V signal का फेज लगातार चेंज हो रहा है, इसलिए इस प्रोसेस को बोलते हैं फेज अल्टरनेशन प्रोसेस। और इसी प्रोसेस के द्वारा इस सिस्टम का नाम पड़ा है पाल सिस्टम, यानी phase Aleternation by line, यानी कि प्रत्येक लाइन में जो है V signal का फेज चेंज होता है। Channel bandwidth, पाल सिस्टम में जो चैनल की bandwidth होती है वो टोटल जो है सेवन मेगाहर्ट्ज़ की होती है। इस सेवन मेगाहर्ट्ज़ में जो है वीडियो सिग्नल होती है प्लस साउंड सिग्नल होती है। जैसा कि हम जानते हैं कि जो भी आ, कोई टीवी सिग्नल जब ट्रांसमिट की जाती है तो उसमें ऑडियो और वीडियो दोनों होता है, जिसमें वीडियो सिग्नल भी है और साउंड सिग्नल है। और इन टोटल का जो और इनको ट्रांसमिट करने के लिए जो चैनल की रिक्वायरमेंट होती है उसकी bandwidth जो है सेवन मेगाहर्ट्ज़ होती है। इसमें इस कर्व में जो है ये एम्पलीट्यूड को और ये फ्रिक्वेंसी को दिखाया जा रहा है। इसमें जो है chroma signal जो सी सिग्नल होती है वो यहाँ पर इंसर्ट की गई है सी सिग्नल, और इस इस chroma signal के बीच में जो है थ्री के बाद और फोर से पहले के बीच में you V signal है, यानी कि ये colour difference signal है यू और वी। तो जैसा कि हम जानते हैं कि जब भी कोई कलर टीवी का ट्रांसमिशन किया जाता है तो उसमें जो है colour difference signal, chroma signal, then luminance signal और साउंड सिग्नल सबको जो है मिक्स करके भेजा जाता है। तो इस इसके channel bandwidth को अगर देखें तो इसमें जो है आप इसमें जो है वन पॉइंट थ्री मेगाहर्ट्ज़ का यू और V signal होती है। इन दोनों के लिए जो वन पॉइंट थ्री मेगाहर्ट्ज़ की bandwidth की रिक्वायरमेंट होती है। उसके बाद इसके एल एस बी पर जो है chroma signal होती है, जिसे हम सी सिग्नल कहते हैं। ये सी सिग्नल जो होती है you we का जो है रिजल्टेंट होता है। और इस chroma signal के अगर L S upper side band के एंड पर अगर देखें तो 0.7 मेगाहर्ट्ज़, 0.7 मेगाहर्ट्ज़ का जो है अटेनुएशन के लिए अलॉट किया जाता है zero point seven, zero point five seven megahertz. तो पॉइंट फाइव सेवन मेगाहर्ट्ज़ का जो है channel bandwidth जो है chroma signal के अटेनुएशन के लिए अलॉट किया गया है। और इसमें 1.3 मेगाहर्ट्ज़ की जो है यूवी सिग्नल के लिए bandwidth अलॉट किया गया है। और यहाँ से लेकर के जीरो से लेकर के यहाँ पर 5.5 तक जो है ये टोटल जो है इसमें वीडियो सिग्नल है।
और इसके जीरो पोजीशन यानी जीरो पोजीशन वाली पर जो है लुमिनेंस सिग्नल है। लुमिनेंस सिग्नल का मतलब वाई सिग्नल है। तो वाई सिग्नल वाई सी यानी कि लुमिनेंस सिग्नल जो कि ब्राइटनेस या वाइटनेस होती है, और यहाँ पर जो है Chrominance signal का कर्व है। इसके bandwidth में जो है लुमिनेंस सिग्नल और Chrominance signal के बीच का जो फ्रीक्वेंसी बैंड गैप होता है वो 4.43 मेगाहर्ट्ज़ होता है। यानी कि PAL colour TV system में जो कैरियर कैरियर सब जो इसमें जो कैरियर सिग्नल जनरेट किया जाएगा या या जिस कैरियर के द्वारा इस सिग्नल का मॉडुलेशन किया जाएगा उसका जो फ्रीक्वेंसी मान होता है 4.43 मेगाहर्ट्ज़ का होता है। और इसी 4.43 मेगाहर्ट्ज़ की सब कैरियर सिग्नल receiver पर भी जनरेट की जाती है डीमॉडुलेट करने के लिए। तो इस प्रकार जो होता है इसमें जो टोटल bandwidth होती है वो सेवन मेगाहर्ट्ज़ है। इसमें जीरो से लेकर यहाँ तक पॉजिटिव जो वैल्यू है ये अपर साइड बैंड है, देन उसके बाद कुछ पार्ट में लोअर साइड बैंड भी है जो नेगेटिव को रिप्रेजेंट कर रहा है, जिसका मान जो होता है लगभग टू मेगाहर्ट्ज़ होता है। तो जैसा कि हम जानते हैं कि टीवी सिग्नल के ट्रांसमिशन के लिए जनरली वीएसबी मॉड्यूलेशन का इस्तेमाल होता है। वीएसबी सिग्नल के रूप में सिग्नल का ट्रांसमिशन होता है। वीएसबी जो बी में जो होता है, वीएसबी में एक पूरा साइड बैंड होता है, अपर साइड बैंड इसमें पूरा कंप्लीट है और लोअर साइड बैंड का कुछ आ, कुछ पार्ट है। तो इस प्रकार ये सिग्नल जो होती है वीएसबी वेस्टिजियल साइड बैंड कहलाती है। तो इस प्रकार PAL colour TV system के अगर bandwidth को देखें तो कुल टोटल जो है India में जो है सेवन मेगाहर्ट्ज़ चैनल की bandwidth की रिक्वायरमेंट होती है। फेजर डायग्राम, अगर PAL colour TV signal की अगर फेजर डायग्राम को अगर देखें तो PAL जो tv receiver होता है उसमें जो सिग्नल आती है या जो भी सिग्नल जो ट्रांसमिट की जाती है PAL सिस्टम, हम जानते हैं कि उस सिग्नल के प्रत्येक फेज में ही जो है डिफरेंट डिफरेंट कलर्स होते हैं। तो आइए देखते हैं कि जो फेज होता है सिग्नल का, उस सिग्नल के वो सिग्नल का फेज जो है किसको रिप्रेजेंट करता है। PAL सिस्टम का जो सिग्नल का जो फेज होता है वह ह्यू को रिप्रेजेंट करता है। ह्यू का मतलब होता है सिग्नल का कलर, और और उस सिग्नल का जो एम्पलीट्यूड होता है वह सिग्नल के सेचुरेशन को रिप्रेजेंट करता है। तो जैसा कि हमने अभी सिग्नल को देखा कि कोई भी जब सिग्नल होती है तो उसमें एम्पलीट्यूड होता है, फ्रीक्वेंसी होता है, फेज होता है। तो PAL सिस्टम में जो सिग्नल का जो फेज होगा वह सिग्नल के कलर को रिप्रेजेंट करता है, जबकि उस सिग्नल का जो एम्पलीट्यूड होता है उसके सेचुरेशन को रिप्रेजेंट करता है। सेचुरेशन का मतलब है कि उस कलर में कितनी वाइटनेस है, कितनी ब्राइटनेस है। तो आइए देखते हैं फेजर डायग्राम के द्वारा कि अलग अलग कलर्स की जो है फेज फेज क्या क्या होती हैं। तो जैसा कि हम जानते हैं कि जो PAL सिस्टम में जो colour difference signal होती है वो you minus you और वी के रूप में होती है। यहाँ पर U signal जो है बी माइनस वाई को रिप्रेजेंट करती है और वी जो है वह आर माइनस वाई को रिप्रेजेंट करती है। और ये दोनों जो है नब्बे डिग्री फेज शिफ्टेड होती है, नाइन्टी डिग्री पर होती है। QAM प्रोसेस के द्वारा मॉडुलेशन जब किया जाता है तो इनके बीच का जो फेज डिफरेंस होता है वो नाइन्टी डिग्री का होता है। तो यहाँ पर ये U signal है और ये V signal है। तो इस सिग्नल को जब ट्रांसमिट किया जाएगा तो टीवी पर जब रिसीव होगा तो इस सिग्नल का जो प्रत्येक फेज होगा, यानी इस सिग्नल का जो 61 डिग्री पर जो फेज होगा, तो इस सिग्नल के 61 डिग्री फेज जो होता है वो मैजेंटा कलर को रिप्रेजेंट करता है। और यदि इस यूवी सिग्नल का जो फेज अगर 103.5 डिग्री है तो यह रेड सिग्नल को रिप्रेजेंट करता है। और यदि इसका फेज जो है एक सौ सड़सठ डिग्री है तो यह येलो कलर को रिप्रेजेंट करता है। यदि इस यूवी फेज कलर सिग्नल का डिफरेंस जो है, फेज यूवी सिग्नल का जो फेज जो है अगर यह 241 डिग्री है तो यह ग्रीन कलर को रिप्रेजेंट करता है। और यदि इसका फेज जो है दो सौ तिरासी दशमलव पाँच डिग्री है तो यह सियान कलर को रिप्रेजेंट करता है। और यदि इसका फेज जो है तीन सौ सैंतालीस डिग्री है तो यह ब्लू कलर को रिप्रेजेंट करता है। तो इस प्रकार जो होती है सिग्नल के फेज में ही कलर्स होते हैं, या सिग्नल का फेज जो है कलर को रिप्रेजेंट करता है। 61 डिग्री फेज मजेंटा के लिए, एक सौ तीन दशमलव पाँच डिग्री रेड के लिए, एक सौ सड़सठ डिग्री डिग्री फेज येलो के लिए, यानी दो सौ इकतालीस डिग्री फेज ग्रीन के लिए, और दो सौ तिरासी दशमलव पाँच डिग्री पर डिग्री फेज पर जो है सैन कलर होता है। उसी प्रकार तीन सौ सैंतालीस डिग्री फेज पर जो है ब्लू कलर होता है। यानी अगर सिग्नल का फेज तीन सौ सैंतालीस डिग्री पर है तो वह ब्लू कलर को रिप्रेजेंट करता है। इसके अलावा इसमें वाइट सिग्नल और ब्लैक सिग्नल भी होती है। वाइट और ब्लैक सिग्नल के लिए कंडीशन होती है कि जब इस सिग्नल में Chrominance signal यानी chroma signal का मान बिल्कुल भी ना हो, जीरो हो, जब chroma signal जीरो होगी और इस सिग्नल का फेज जीरो डिग्री होगा और इसमें केवल वाई सिग्नल होगी, वाई वाई का मतलब लुमिनेंस, इसकी कोई ना कोई वैल्यू होगी। तो जब इस colour difference signal में जब इसका क्रोमिनेंस वैल्यू जीरो होगा और इसका फेज जीरो होगा तो यह वाइट सिग्नल को रिप्रेजेंट करता है। उसी प्रकार ब्लैक सिग्नल के लिए इसका जो लुमिनेंस पार्ट होता है वो जीरो होना चाहिए और इसका फेज जीरो होना चाहिए। तो जब इस सिग्नल का फेज जीरो होगा और इसका लुमिनेंस वैल्यू जो है अगर जीरो होगा तो यह ब्लैक सिग्नल को रिप्रेजेंट करता है, और जबकि इस सिग्नल का अगर फेज जीरो है और इसका क्रोमिनेंस जीरो है तो यह वाइट सिग्नल को रिप्रेजेंट करता है। तो इस प्रकार जो पाल सिग्नल्स होती हैं, PAL colour TV signal, इसके फेज में ही कलर्स होते हैं, तो इनका फेज कलर को रिप्रेजेंट करता है, जबकि इसका एम्पलीट्यूड जो है वह इसके सेचुरेशन यानी ब्राइटनेस को रिप्रेजेंट करता है। पाल डी डी मॉड्यूलेशन, जब PAL colour TV signal को टीवी ट्रांसमीटर के द्वारा जब ट्रांसमिट किया जाता है तो हमारे घरों में जो जो सिग्नल आती है वह सिग्नल जो है पाल सिग्नल कहलाती है। और जब हमारे घरों में जो टीवी होता है वह रिसीवर होता है, और रिसीवर जो होता है उसको डीमॉड्यूलेट करके सिग्नल को इनकोड करता है, कोड करता है। तो tv receiver में जो होती है डीमॉड्यूलेशन प्रोसेस होती है, जबकि ट्रांसमिशन में मॉड्यूलेशन प्रोसेस होती है। तो आइए देखते हैं कि tv receiver में जो किस प्रकार का मॉड्यूलेशन होता है। तो पाल सिस्टम के द्वारा जो मॉड्यूलेशन होगा वो PAL D demodulation process कहलाता है। पाल डी का मतलब है इसमें डी जो है डीले को रिप्रेजेंट करता है, तो पाल डी का मतलब है पाल डीले डी मॉड्यूलेशन। तो आइए देखते हैं कि पाल डी डी मॉड्यूलेशन प्रोसेस क्या होती है।
इस प्रोसेस के द्वारा जो भी सिग्नल ट्रांसमिट की जाएगी उस सिग्नल से कैरियर को हटाया जाता है और उसका डीमॉड्यूलेशन किया जाता है। क्योंकि हम जानते हैं कि जब सिग्नल ट्रांसमिट की जाती है तो कैरियर के द्वारा मॉड्यूलेटेड करके भेजी जाती है और जब रिसीव की जाती है तो ओरिजिनल सिग्नल को देखने के लिए कैरियर को वहाँ से हटाना होता है। इसी प्रोसेस को डीमॉड्यूलेशन कहते हैं। तो इसके डीमॉड्यूलेशन सिस्टम का ये बेसिक ब्लॉक डायग्राम है। इसमें यहाँ पर Chrominance signal जब रिसीव की जाती है, यानी tv receiver में जब सिग्नल रिसीव होती है तो वह Chrominance signal होती है। तो जब सिग्नल को रिसीव किया जाता है तो ये सी सिग्नल को रिप्रेजेंट कर रहा है और इसको जो है सबसे पहले 4.43 मेगाहर्ट्ज़ chroma band pass amplifier में भेजते हैं। तो इस सिग्नल को जो है 4.43 मेगाहर्ट्ज़ chroma band pass amplifier में जब भेजा जाता है तो इस सिग्नल को सबसे पहले अगेन इसका एम्पलीफिकेशन किया जाता है। और इस chroma signal में जो है दो सिग्नल है, जैसा कि हम जानते हैं कि जो chroma signal होती है वो U signal और V signal का जो है क्वाड्रेचर वैल्यू होती है। तो इसमें जो Chrominance signal का यानी कि जो बैंड पास फिल्टर में जो सिग्नल होगी, जब इनका एम्पलीफिकेशन किया जाता है तो इसमें जो chroma signal में दो सिग्नल है, यू प्लस जे भी और यू माइनस जे भी। यानी कि अगर एक लाइन में V signal पॉजिटिव एक्सिस पर है तो यू प्लस जे भी हो जाएगी, दोनों का कंपाउंड वर्जन, दोनों का मिक्स वर्जन। जबकि अगली लाइन में जो V signal जो है निगेटिव वाई एक्सिस पर हो जाएगी, तो दोनों को जब मिक्स किया जाएगा तो यू माइनस we होगा। तो एक लाइन में जो है यू प्लस जे भी सिग्नल होगी और एक नेक्स्ट लाइन में जो है यू माइनस जे भी होगी, जहाँ जे जो है यह वाई एक्सिस को रिप्रेजेंट करता है और यू जो है यू जो है एक्स एक्सिस पर होती है। तो एक लाइन पर यू प्लस जे भी है और दूसरे लाइन पर जो है यू माइनस जे भी है। और इस सिग्नल को आगे जो है PAL डिले लाइन नेटवर्क में भेजा जाता है। तो PAL delay line network system जो होता है इस सिग्नल में डीले करता है। इसमें डीले जो होता है sixty three point nine four three micro second. जैसा कि हम जानते हैं कि एक हॉरिजॉन्टल लाइन को स्कैनिंग करने में जो है कुल चौंसठ जो टोटल जो एक लाइन को स्कैन करने में जो समय लगता है हॉरिजॉन्टल लाइन को, वो चौंसठ माइक्रो सेकेंड होता है। तो इस PAL डिले लाइन नेटवर्क जो होता है ये तिरसठ दशमलव नौ चार लगभग ये चौंसठ माइक्रो सेकेंड का डिले प्रोवाइड करता है। तो इसमें जो भी सिग्नल आएगी उस सिग्नल में जो है डिले प्रोवाइड करने के लिए इस सिस्टम का इस्तेमाल होता है। और ये सिस्टम जब डिले इसमें प्रोवाइड करता है तो इस सिग्नल और ये PAL डिले लाइन नेटवर्क है तो इसमें जो सिग्नल को जब डिले करेगा तो हर हम जानते हैं कि हर एक लाइन के बाद, हर एक नेक्स्ट लाइन के बाद भी सिग्नल का फेज चेंज होता है। जैसे इसमें सिग्नल यू प्लस जे भी आ रही है तो इसमें चौंसठ माइक्रो सेकेंड के डिले के बाद ये सिग्नल यू माइनस जे भी हो जाएगी, भी का फेज बदल जाएगा। उसी प्रकार जब इसमें सिग्नल यू माइनस जे भी आएगी नेक्स्ट लाइन वाली, तो ये इसमें चौंसठ माइक्रो सेकेंड के डिले के बाद इसका माइनस जे भी जो है वो प्लस जे भी में हो जाएगा, तो ये यू प्लस जे भी हो जाएगी। यानी कि अगर इसमें सिग्नल यू प्लस जे भी होगी तो चौंसठ माइक्रो सेकंड के बाद यू माइनस जे भी, और यदि इसमें input signal U minus J भी होगी तो नेक्स्ट लाइन पर जो है यू प्लस जे भी होगी। तो इस प्रकार जो सिग्नल इसमें से निकलेगी वह प्रीवियस जो इसमें सिग्नल इंसर्ट हुई है उसका जो है चौंसठ माइक्रो सेकंड के डिले के बाद इसका फेज चेंज करके भेजता है। तो यू माइनस जे भी और यू प्लस जे भी, और इन दोनों इन दोनों सिग्नलों को जो है एक एडर और एक सब्सट्रैक्टर में भेजा जाता है।
और ये जो 4.43 मेगाहर्ट्ज़ का क्रोमा बैंड पास एम्पलीफायर है, इस सिग्नल को डायरेक्टली एडर में भी भेजा जाता है। एक एडर में भेजा जाता है और एक सब्सट्रैक्टर में। तो एडर में सिग्नल जा रही है U plus J V, U minus J V. उसी प्रकार सब्सट्रैक्टर में भी एक सिग्नल जा रही है यू प्लस जे भी और यू माइनस जे भी। जबकि इस पाल डिले नेटवर्क के द्वारा जो सिग्नल जनरेट हुई है, इन दोनों का अपोजिट है, यानी कि जब जब जे भी प्लस आए तो इसमें जो निकलेगी signal U minus J V होगी और जब माइनस है तो ये प्लस होगा। तो ये सिग्नल एडर में जाएगा तो एडर एडर क्या होता है, इन दोनों सिग्नलों को ऐड करेगा। तो इस एडर में दो सिग्नल आ रही है, U plus J V, U minus J V और U minus J V, U plus J V. तो जब इनको ऐड किया जाएगा तो अगर यहाँ पर देखें, जब इन सिग्नलों को ऐड किया जाएगा तो अगर यू प्लस जे भी को यू माइनस जे भी से ऐड किया जाए तो भी वैल्यू जो है कैंसिल हो जाएगा, केवल यू वैल्यू वैल्यू आएगा तो टू you आएगा। उसी प्रकार नीचे वाले को अगर ऐड किया जाए दोनों के तो U minus J V plus U plus J V किया जाएगा तो टू you signal होगी, यानी केवल जो है U signal इसमें प्राप्त होगी एडर के द्वारा। उसी प्रकार सब्सट्रैक्टर में signal U plus J V, U minus J V जा रही है और यहाँ signal U minus J V और यू प्लस जे भी है, तो सब्सट्रैक्टर जो होगा दोनों सिग्नल को घटा देगा। तो जब घटेगा तो अगर ऊपर वाले को दोनों को घटाएं तो U plus J V minus U minus J V करेंगे तो ये जो है प्लस टू जे भी हो जाएगा। उसी प्रकार जब नीचे वाले दोनों सिग्नल को जब घटाएगा सब्सट्रैक्टर तो U minus J V minus U minus J V होगा तो ये माइनस टू जे भी होगा। तो इस प्रकार सब्सट्रैक्टर के द्वारा जो सिग्नल प्राप्त होगी वो V signal होगी, एक प्लस टू जे भी होगी और एक माइनस टू जे भी, और एडर के द्वारा जो सिग्नल प्राप्त होगी वो टू U signal होगी, यानी कि पॉजिटिव U signal होगी। और इस पॉजिटिव U signal को और इस पॉजिटिव U signal को यानी टू U signal को और इस टू जे भी सिग्नल को इनका डीमॉड्यूलेशन करने के लिए टू U signal को you synchronous demodulator में भेजा जाता है, जबकि जे भी सिग्नल को डीमॉड्यूलेट करने के लिए भी सिंक्रोनस डीमॉड्यूलेटर में भेजा जाता है, क्योंकि हमें इसमें डीमॉड्यूलेशन करना है। तो इस इस डीमॉड्यूलेशन सिस्टम में जो है टू U signal आएगी तो ये टू U signal का डीमॉड्यूलेशन करेगी। जैसा कि हम जानते हैं कि डीमॉड्यूलेशन करने के लिए भी कैरियर की आवश्यकता होती है, क्योंकि जिस कैरियर पर सिग्नल को मॉड्यूलेट करके भेजा गया था उसी कैरियर से डीमॉड्यूलेट भी करते हैं। तो इसको डीमॉड्यूलेट करने के लिए यहाँ पर जो सब कैरियर का यहाँ पर क्रिस्टल ऑसिलेटर रहेगा, वह क्रिस्टल ऑसिलेटर जो होगा उसी फ्रीक्वेंसी मान का कैरियर जनरेट करेगा, लेकिन उसका फेज डिफरेंस जो होगा वो जीरो डिग्री होगा you synchronous के लिए। जबकि भी सिंक्रोनस के लिए जो सब कैरियर होगा इसका जो उसका जो फ्रीक्वेंसी मान, उसका फ्रीक्वेंसी मान जो होगा वो भी 4.43 मेगाहर्ट्ज़ का होगा, लेकिन जब उसका जो फेज अगर देखा जाए तो उस, उसका फेज जो होगा वो प्लस माइनस नाइन्टी डिग्री होगा, क्योंकि V signal एक बार प्लस में होती है तो एक बार माइनस डिग्री माइनस पर होती है। तो इस प्रकार इस एडर से टू you और सब्सट्रैक्टर से टू जे भी सिग्नल जो प्राप्त होती है, इन सिग्नलों को अगेन टू you यानी कि you synchronous demodulator और भी सिंक्रोनस डीमॉड्यूलेटर भेजते हैं। और इसमें कैरियर सिग्नल यहाँ से इंसर्ट किया जाता है, तो ये कैरियर ये डीमॉड्यूलेशन डीमॉड्यूलेटर जो होता है इन सिग्नल का डीमॉड्यूलेशन कर देता है, तो इसमें कैरियर को सब्सट्रैक्ट कर देता है, तो फाइनली सिग्नल U signal और इससे भी डीमॉड्यूलेशन हो जाएगा तो फाइनली सिग्नल V signal प्राप्त होगी। तो इस प्रकार पाल डिले डीमॉड्यूलेशन सिस्टम जो होता है वह Chrominance signal जिसमें colour difference signal था, इसमें कैरियर सिग्नल भी था और U V signal भी थी, तो उसमें से कैरियर को हटाने के लिए इस प्रोसेस के द्वारा वो हटा देता है, तो फाइनली जो है U signal और V signal प्राप्त होती है। Thank you.